हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है दोस्तों। और आज हम जो सेशन डिस्कस करने वाले हैं वो सेशन हमारा है टेंजेंट से रिलेटेड भाई, यानी कि स्पर्श रेखाओं से रिलेटेड। ssc cgl के अगर रेस्पेक्ट में बात करूं, ssc cgl के रेस्पेक्ट में बात करूं तो 2024 के अगर आप लोग तैयारी कर रहे हो तो ये सेशन आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। कतई इस सेशन को मिस मत करना दोस्तों, ठीक है। स्टार्ट टू एंड एक रिवीजन वीडियो है ये, आप रिवीजन करो ढंग से। आप जितना अच्छे से रिवीजन कर लोगे आपका काम उतना आसान हो जाएगा, क्वेश्चंस करने में थोड़ी सी आसानी भी रहेगी। देखो सबसे पहले बात करते हैं टेंजेंट के बारे में। तो मैंने एक सर्कल ड्रॉ कर लिया यहाँ पे। कोई भी सर्कल अगर हमारे पास है, इस सर्कल में कहीं से भी अगर कोई लाइन टच कर रही है, मान लो ये लाइन टच करके निकल गई इसको, ये ठीक है, या फिर इधर से लाइन टच करते हुए निकल गई इसको, ठीक है, या इधर से लाइन टच करते हुए निकल गई इसको, तो ये जितनी भी लाइन टच करते हुए निकल के जा रही है ना, ये सारी की सारी क्या है, स्पर्श रेखाएं हैं, ठीक है। मान लो ये हमारा सेंटर है, इसको मैंने सेंटर का नाम दे दिया सेंटर। इस सेंटर से अगर मैंने इस पॉइंट को मिला दिया जहां पर ये स्पर्श कर रही है, तो ये 90 डिग्री बनाती है। कितना बनाएगी, 90 डिग्री बनाती है। ये भी कितना बनाएगी, 90 डिग्री बनाती है। ये भी कितना बनाएगी, यहाँ पे अगर टच कर गई तो 90 डिग्री। ये बात आपको बहुत ध्यान रखनी है भाई। ये कितने डिग्री का एंगल बना देती है, यहाँ पे 90 डिग्री का एंगल बना देती है। उम्मीद है छोटी सी बात आप लोगों को समझ में आ गई होगी। मैं कहीं पर भी स्पर्श रेखाएं अगर खींचता हूँ, मैं कहीं पर भी स्पर्श रेखा अगर खींचता हूँ, है ना, मान लो मैंने एक स्पर्श रेखा यहाँ भी खींच दी, सपोज करो मैंने एक स्पर्श रेखा यहाँ पे खींच दी, तो सेंटर से अगर मैं इसको मिला रहा हूँ तो ये पॉइंट पे यहाँ पर टच कर रही है, उस पॉइंट को अगर मिला दिया तो ये हमें कितने डिग्री बना के दे जाएगा, 90 डिग्री बना के दे देगा। इस बात को आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अब बढ़ते हैं इसकी प्रॉपर्टीज की तरफ। और प्रॉपर्टीज पे इतनी जल्दी इसलिए आ रहा हूँ, ज़्यादा डिस्कशन इसलिए नहीं कर रहा क्योंकि रिवीजन वीडियो है, आपको प्रॉपर्टीज का ध्यान रखना है, ठीक है। देखो जरा ध्यान से सभी लोग एक बार। तो अगर मैंने ये सर्कल ड्रॉ किया यहाँ पे, ठीक है, और एक एक्सटीरियर पॉइंट मैंने ले लिया, बाहर से एक बिंदु लिया मैंने, मानो यहाँ पे एक बिंदु है पी पॉइंट, मैंने इसको नाम दे दिया। पी पॉइंट से अगर मैं यहाँ पे टेंजेंट ड्रॉ करता हूँ, ठीक है, मान लो पी ए है ये और ये पी बी है, तो ये दोनों की दोनों टेंजेंट आपस में कैसी होंगी, बराबर। पी ए बराबर पी बी। पहली बात तो आप लोगों को यही ध्यान में रखनी है कि अगर किसी भी एक्सटीरियर पॉइंट से अगर मैं किसी भी एक्सटीरियर पॉइंट से मैं अगर टेंजेंट ड्रॉ करता हूँ, मैं कोई भी एक्सटीरियर पॉइंट ले सकता हूँ, यहाँ पे, यहाँ पे ले लिया मैंने, ये ड्रॉ किया, ये ड्रॉ किया, तो ये दोनों के दोनों लाइन कैसी हो गई, इक्वल। कभी कभी बताते हैं, जैसे मान लो अगर मान लो ये है हमारा और इसके अंदर एक सर्कल बना दिया मैंने, तो ये दोनों भी तो वही हो गई ना, ये दोनों भी तो एक्सटीरियर पॉइंट से स्पर्श रेखा बन गई कि नहीं बन गई, तो ये भी आपस में कैसी हो जाएंगी, बराबर बराबर हो जाएंगी। तो ये पॉइंट बहुत जगह काम आने वाला है, ठीक है।
आगे देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट की अगर मैं आप लोगों से बात करूं, अब देखो ध्यान से समझना है इस पॉइंट को, इंपॉर्टेंट पॉइंट है। मान लो ये हमारी एक सर्कल हमने बना दिया, ठीक है, और <clears throat> मान लो इस पॉइंट्स को मैंने, ये एक बाह्य पॉइंट है, बाह्य बिंदु है, एक्सटीरियर पॉइंट है, यहाँ पे हमने मिला दिया पी ए और पी बी, इसको नाम दे दिया मैंने, ठीक है। ये दोनों आपस में बराबर होती हैं। यहाँ पर मान लिया मैंने हमारा सेंटर है, ठीक है। अगर यहाँ पे हमने अपना सेंटर मान लिया, इस लाइन को मिला दिया यहाँ पे मैंने, इस लाइन को मिला दिया मैंने यहाँ पे, रेडियस बन जाएंगी दोनों, सेंटर से जा रही हैं दोनों की दोनों कैसी बन जाएंगी, रेडियस बनेंगी। देखो सही कर लेते हैं इसको, है ना, ये कैसी बनेंगी दोनों की दोनों रेडियस बनेंगी यहाँ से यहाँ, ठीक है। तो ये 90 डिग्री बनेगा भाई, और ये एंगल भी 90 डिग्री बन जाएगा इसका मतलब। और अगर मान लो ये एंगल हमें थीटा दे रखा है, ये एंगल अगर हमें थीटा दे रखा है, तो मुझे ये बता दो क्या ये एंगल 180 डिग्री माइनस थीटा हो जाएगा? क्यों? क्योंकि ये 90 90 180 हो गए और इन दोनों का सम भी कितना आना चाहिए, 180 आना चाहिए। चलो यहां तक तो बात बहुत अच्छी है, ये अच्छी बात है। लेकिन मान लो अगर मैंने इसको यहां मिला दिया, ठीक है, अगर मुझसे यही एंगल पूछा गया, मान लो A B C D, D C point मान लिया मैंने इसको, तो इस पर थोड़ा ध्यान देना भाई। अगर मान लो मेरा मेरा ये पॉइंट है, ये इस तरीके से है, सिर्फ यही दिया गया है क्वेश्चन के अंदर, और यहां मिला दिया इसको हमने, यहां मिला दिया पी ए बी सी है ये। अब मुझसे डायरेक्टली सी को दिया है, पी को दिया है थीटा, और ये एंगल पूछ लिया जाए डायरेक्ट, तो ये डायरेक्ट पता होना चाहिए तुम लोगों को, है ना। इस एंगल को देखो जरा ध्यान से, ये क्या होगा भाई, इसको देखो ना ध्यान से, ए बी आर्क को देखो, इसने अगर सेंटर पे 180 माइनस थीटा बनाया है तो यहाँ पे बनाएगी 90 degree minus theta by two. यहाँ पे ये एंगल हमेशा कितना आ जाएगा, 90 degree minus theta by two. ध्यान रखोगे तो अच्छी बात है, इसको अगर ध्यान रख लोगे तो ये बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा पार्ट प्ले करेगा, ठीक है। ये कितना अगर थीटा है तो कितना होता है, 90 माइनस थीटा बाई टू, ये theta 90 minus theta by two, 180 minus theta, ठीक है। चलो बढ़ते हैं आगे <clears throat> next point की तरफ। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं इसके अंदर, ध्यान देना, एग्जाम में तुम्हें डायरेक्टली दिखाई देंगे जो भी चीजें पढ़ा रहा हूं। अगर मैं बात करूं, अगर ये इस तरीके से हमारा सर्कल है, ये एक एक्स, ये एक एक्सटीरियर पॉइंट से मैंने दो टेंजेंट खींच दिए, पी ए मान लेते हैं, इसको मान लिया पी बी, <clears throat> ठीक है। अब बात करते हैं, मान लो ये है हमारा, ये ओ मान लिया, ये मिला दिया मैंने इस तरीके से, ठीक है, और ये आर है, ये आर है, चलो ठीक है, और इसको मिला दिया मैंने इस तरीके से, इसको मिला दिया मैंने इस तरीके से, ठीक है, इस तरीके से। मान लो ये सी डी है, ठीक है। अब देखो ये इंपॉर्टेंट है, है ना, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ध्यान देना इस पे। पेरीमीटर ऑफ, सीधा सीधा एग्जाम में आता है, perimeter of, perimeter of triangle PCD, यानी कि पीसीडी जो ट्रायंगल दिख रहा है इसका जो परिमाप होता है ये डायरेक्टली तुम्हारे दिमाग में छप जाना चाहिए, पीए प्लस पीबी होता है। ये कितने के बराबर हो जाता है हमारा, पीए प्लस पीबी हो जाता है। अब हो रहा कैसे ये मैं तुमको बता देता हूँ। देखो अगर इसके पेरीमीटर की बात करूं तो पेरीमीटर हो जाएगा PC plus CD plus PD, यही बनेगा क्या बताओ। अगर मैं इसके पेरीमीटर की बात करूं क्या बनेगा, PC plus CD plus PD. अच्छा, अब ये एक एक्सटीरियर पॉइंट है, इस एक्सटीरियर पॉइंट से मैंने एक लाइन खींची है भाई, इस एक्सटीरियर पॉइंट से मैंने एक लाइन खींची है, ये ध्यान दो। अगर ये लाइन ए है तो ये लाइन भी ए हो जाएगी, और ये लाइन अगर बी है तो ये लाइन भी क्या हो जाएगी हमारी, क्या बी हो जाएगी, बिल्कुल हो जाएगी। इस पर ध्यान देना है सभी लोगों को, ठीक है। अब देखो जरा ध्यान से, क्या मैं लिख सकता हूं इसको, पीसी प्लस सीडी को मैं क्या लिख सकता हूं, सीडी को मैं ए प्लस बी लिख सकता हूं, प्लस पीडी लिख सकता हूं मैं इसको। जरा मुझे एक बात बताओ, पीसी प्लस ए कितना है, पीसी प्लस ए ये पूरी लाइन है कि नहीं पीए, और पीडी प्लस बी पूरी लाइन है कि नहीं है पीबी, तो ये कितने के बराबर आ गया हमारा पीए प्लस पीबी। ये ध्यान देने वाला पॉइंट है, है ना। जब भी इस तरह का जो ट्रायंगल बनता है पीसीडी, है ना, तो ये हमेशा याद रखो किसके बराबर होता है, पीए प्लस पीबी के बराबर होता है। उम्मीद है बात यहां तक समझ में आ रही होगी सभी लोगों को। ये किसके बराबर हो जाता है, पीए प्लस पीबी के बराबर होता है। आगे बढ़ा जाए आई थिंक, ठीक है। देखो जरा कुछ और पॉइंट समझ लेते हैं यहाँ पे। देखो भाई, <clears throat> मान लो ये स्पर्शरेखा है, ठीक है, ये एक स्पर्शरेखा है हमारी, और ये एक सेकेंड बना दी मैंने, ये पी ए बी दे दिया मैंने इसको नाम, और इसको नाम दिया पी टी। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, चाहे ये छोटी है, ये तुम सबको आती है, पर ये इंपॉर्टेंट क्यों है, क्योंकि एग्जाम में आती रहती है भाई, बहुत सारे क्वेश्चन इससे बनते ही बनते हैं, उसका तो कोई तोड़ है ही नहीं, इससे हमेशा क्वेश्चन आते ही आते हैं। यानी कि पी टी स्क्वायर जो होता है हमारा, यानी कि हमारा पी टी स्क्वायर जो है वो हमेशा P A into P B होती है। पी टी स्क्वायर किसके बराबर होती है, P A into P B. P T square हमेशा किसके बराबर आ जाएगी, P A into P B के बराबर होती है। ये ध्यान रखने वाला पॉइंट है, है ना। P T square P A P B important क्यों लिख दिया, क्योंकि तुम एग्जाम में देखोगे खुद से अगर ऑब्जर्व करके तो बार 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 क्वेश्चन पूछते रहते हैं इससे रिलेटेड, ठीक है।
अब देखो थोड़ा सा एक पॉइंट और समझ लेते हैं। जैसे मान लो अगर मैं आप लोगों से ये कहता हूँ, कोई ट्राइंगल बना दिया मैंने यहाँ पे, ये एक ट्राइंगल है, ठीक है, और इसके अंदर एक सर्कल बना दिया जाए। सपोज करो एक सर्कल हमने इसके अंदर ड्रॉ कर दिया, इसके अंदर मैंने एक सर्कल ड्रॉ कर दिया, ठीक है। ट्रायंगल का नाम है ए बी सी और इसका नाम है पी क्यू आर, जहां पर ये टच कर रहा है, ठीक है। अब इसको तुम्हें समझना है ध्यान से, ये बहुत बार पूछा जाता है। ये एक एक्सटीरियर पॉइंट है, ये एक एक्सटीरियर पॉइंट है, इस एक्सटीरियर पॉइंट से ये एक स्पर्शरेखा जा रही है। अगर ये लाइन ए है तो ये लाइन भी हमारी कितनी हो जाएगी, ए हो जाएगी। ये लाइन अगर बी होगी तो ये वाली लाइन भी हमारी कितनी हो जाएगी, बी हो जाएगी। और ये वाली लाइन अगर हमारी सी है तो ये वाली लाइन भी हमारी कितनी हो जाएगी, सी हो जाएगी। अगर ये ए है तो ये ए होगी, ये बी है तो ये बी होगी, ये सी है तो ये सी होगी। यानी कि पेरीमीटर जो निकलेगा इसका, और खास तौर से इसी से रिलेटेड मामला आएगा, अच्छे क्वेश्चंस बन जाते हैं। पेरीमीटर होता है two times of A plus B plus C, ठीक है। मैं कहना क्या चाह रहा हूं, मान लो इस तरीके से बना के दे दिया जाए हमें, ठीक है, ये सर्कल बना दिया हमारे सामने, ठीक है, ये ए बी सी दे दिया हमें, ये पी क्यू आर दे दिया हमें, इसकी लंबाई दे दी हमें बारह सेंटीमीटर, इसकी लंबाई दे दी हमें चौदह सेंटीमीटर और इसकी लंबाई दे दी हमें ग्यारह सेंटीमीटर। समझे अब बात को, नहीं समझे? अलग अलग दे दिया मैं, किसकी लंबाई दे दी, आर सी की लंबाई दे दी, ए पी की लंबाई दे दी और बी क्यू की लंबाई दे दी। अब तुमको पता है ना ये चीज तो कि ये अगर ग्यारह है भाई, अगर ये ग्यारह है तो ये भी ग्यारह है, और ये अगर बारह है तो ये भी बारह है, और ये अगर चौदह है तो ये भी चौदह है। तो हम बार बार क्यों लिखें टू टाइम्स ऑफ ग्यारह प्लस बारह प्लस चौदह, यही तो इसका पेरीमीटर बन जाएगा हमारे सामने, ये हमारा आंसर बन के आ जाएगा। परिमापी अगर मुझे निकालना है तो, तो two times of eleven plus twelve plus fourteen. इससे रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं दोस्तों, इससे रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं। एक और वेरिएशन इसके ऊपर तुमको मैं दिखा देता हूं, ध्यान से इन चीजों को पढ़ना। देखो मैंने क्या बताया है, ये जो भी लाइन दी जाती है two times of A plus B plus C है ये, और तुम्हें यही मिलेगा देखने को, है ना। देखो ध्यान से मैं क्या कहना चाह रहा हूं कि मान लो एक क्वाड्रिलेटरल मैंने बना लिया यहाँ पे, ठीक है, और इसके अंदर एक सर्कल है भाई, इसके अंदर एक सर्कल है जो इसकी चारों साइड को टच कर रहा है। इन सर्कल इसके अंदर है, मैंने बना दिया इस तरीके से, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, बहुत बार एग्जाम में आ रहे हैं, बार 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 ये चीजें रिपीट हो रही हैं, ठीक है। ये ए बी सी डी मैंने नाम दे दिया इसको, और इसको पी क्यू आर एस नाम दे दो, पी क्यू आर एस। अब देखो जरा ध्यान से, जो ए बी प्लस सी डी होगा वही हमेशा A D plus B C होगा, वही हमेशा ए डी प्लस क्या हो जाएगा, बी सी। ये ध्यान रखना है आमने सामने की साइड्स का sum. A B plus C D जो होगा वही क्या हो जाएगा, ए डी प्लस बी सी हो जाएगा। ये हमेशा तुमको ध्यान रखना पड़ेगा। देखो क्यों होता है ऐसा, फिर से अगेन वही प्रॉब्लम वही है, ये ए है तो ये ए हो जाएगा, ये बी है तो ये बी हो जाएगा, ये सी है तो ये सी हो जाएगा, और अगर ये डी है तो ये भी डी हो जाएगा। यानी कि A B A plus B है और C D C plus D है। और जरा ए डी को देखो, ए प्लस डी है, और बी सी को देखो बी प्लस सी है। तो क्या ये दोनों, जरा मुझे बताओ सभी लोग एक बार, ये सेम है कि नहीं है यार? क्या ये दोनों सेम है ना? तो आमने सामने की जो साइड होगी A B plus C D बराबर क्या होगी, C B plus A D. Mains में क्वेश्चन आए यार, मेंस में इससे रिलेटेड कॉन्सेप्ट पर मेंस में क्वेश्चन आते जाते रहते हैं इससे रिलेटेड। तो ये दोनों चीजें जो मैंने बताई है ना, तो मैं इन पर विशेष फोकस लगाना है, <clears throat> ठीक है, विशेष फोकस लगाना है। देखो एक होती है डायरेक्ट कॉमन टेंजेंट। पहली बात तो यह कि कोई दो सर्कल्स अगर टच नहीं कर रहे एक्सटर्नली, तो हम कितनी मैक्सिमम स्पर्श रेखाएं या टेंजेंट इन पे खींच खींच सकते हैं, तो कितनी टेंजेंट इन पे खींची जा सकती हैं? देखो एक तो ये जाएगी, ठीक है, एक ये जाएगी, इसके अलावा एक ये जाएगी, यानी कि तीन। अगर दो सर्कल, अगर दो सर्कल एक्सटर्नली टच नहीं कर रहे हैं, if circles are not touching externally, कोई एक्सटर्नली टच नहीं कर रहे हैं, तो मैक्सिमम जो स्पर्श रेखा है इस पे खींची जा सकती है वो कितनी खींची जा सकती है, तीन। और if touches, if touch externally, अगर एक्सटर्नली टच करते हैं, अगर एक्सटर्नली टच कर दे तो फिर कितनी खींचेंगी, सिर्फ दो। देखो एक ये सर्कल बन गया हमारे पास और एक ये सर्कल बन गया हमारे पास, ठीक है। तो फिर उस केस में कितनी बनेगी, एक तो ये बनेगी, एक ये बनेगी। उस केस में कितनी स्पर्श रेखा खींच पाओगे, दो खींच पाओगे, है ना। इसमें कितनी खींच पा रहे हो, तीन खींच पा रहे हो। इसमें कितनी खींच पाओगे, दो खींच पाओगे। क्लियर है ना पॉइंट? देखो अब बात करते हैं डायरेक्ट कॉमन टेंजेंट के बारे में। अब बात करते हैं direct common tangent, direct common tangent, direct common tangent के बारे में बात करते हैं। डायरेक्ट कॉमन टेंजेंट, इसको बोलते हैं डीसीटी। क्या बोलते हैं इसको? डीसीटी बोलते हैं इसको, है ना। डायरेक्ट कॉमन टेंजेंट क्या होती है, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। देखो जरा ध्यान से, दो सर्कल्स मैंने बना दिए, एक सर्कल ये बना दिया मैंने एक सर्कल मैंने ये बना दिया, ठीक है, दो सर्कल मैंने बना दिए। मैं डायरेक्ट कॉमन टेंजेंट कौन सी बोल रहा हूँ, ये वाली जो होती है, ये वाली, ये होती है डायरेक्ट कॉमन टेंजेंट। इसको नाम दे दिया मैंने पी क्यू, इसको नाम मैंने क्या दे दिया, पी क्यू नाम दे दिया। ये सेंटर मान लिया मैंने, ये भी सेंटर मान लिया मैंने, ठीक है। और इसकी रेडियस को मैंने आर वन ले लिया और इसकी रेडियस को मैंने are to नाम दे दिया। और इन दोनों जो centre C one C two है इसके बीच की डिस्टेंस को मैंने डी मान लिया, ठीक है। अब थोड़ा सा ध्यान देना सभी लोगों को, देखो ध्यान से। अगर मान लो मैंने इसको यहां मिला दिया इस तरीके से डी के बराबर, तो ये 90 डिग्री बनाएगा यहाँ पे, सॉरी यहाँ पे 90 डिग्री नहीं बनाएगा, ये यहाँ 90 डिग्री बना रही है, तो एक राइट एंगल ट्रायंगल बनेगा ये। और दूसरी चीज ये है कि ये वाली जो लेंथ बनेगी हमारी, ये वाली लेंथ बनेगी हमारी आर, इसको आर वन इधर ले लो, है ना, थोड़ा सा लिखने में आसानी हो जाएगी हमारे लिए। इसको आर वन मान लेता हूं, इसको are to मान लेता हूं, इसको मैंने मान लिया आर वन, इसको मान लिया मैंने are to. तो ये वाली जो बनेगी लाइन, ये वाली लाइन मुझे बताओ क्या ये R one minus R two नहीं बन जाएगी? ठीक है, कितनी बन जाएगी, R one minus R two बन जाएगी ये हमारी लाइन। अब जरा देखो ध्यान से, ट्रायंगल पी क्यू आर की बात मैं कर रहा हूं, ठीक है, पी क्यू और आर, ट्रायंगल पी क्यू आर की बात कर रहा हूं, जहां पे क्यू क्या बना रहा है हमारा, 90 डिग्री बना रहा है, क्यू हमारा क्या बना रहा है, 90 डिग्री बना रहा है। मुझे इसी की लेंथ चाहिए, ये लेंथ आ रही है R one minus R two, ठीक है, और ये लेंथ जो आ रही है आ रही है डी। तो मुझे सिर्फ इतना बता दो, पी क्यू स्क्वायर की जो लेंथ आएगी, क्या मैं लिख सकता हूं directly D square minus R one minus R two का होल स्क्वायर आ जाएगी क्या, अगर मैं इस राइट एंगल की ट्रायंगल की प्रॉपर्टी से चलूं तो? इसका मतलब मैं क्या कह सकता हूं, पी क्यू जो हमारा होता है that is equal to under root of D square, यानी कि जो इनके बीच की दूरी है, minus R one minus R two का होल स्क्वायर, ये हमारा क्या बन जाएगा, पी क्यू बन जाएगी। इसको बोलते हैं D C T, direct common tangent की लंबाई निकालना है ना, डी सी टी, इसको बोलते हैं डायरेक्ट कॉमन टेंजेंट, ठीक है। बात आ गई होगी समझ में मैं किस तरीके से लिख रहा हूँ। ये पूरी आर वन है, अगर मैं सिर्फ इतनी लेंथ, ये पूरी की पूरी आर वन है, इस सिर्फ इतनी लेंथ की बात करूं तो R two minus R one minus R two हो जाएगी वाली लेंथ, क्योंकि ये वाली लेंथ जो बन जाएगी अंदर वाली, ये वाली जो लेंथ बनेगी ये are to के बराबर हो जाएगी, ठीक है। तो ये वाली जो लेंथ बची हमारी वो कितनी बच गई, R one minus R two बच जाएगी, ठीक है। देखो इसके अलावा TCT, transverse common tangent, transverse common tangent, TCT, TCT transverse common tangent. Transverse common tangent क्या होती है इसको भी एक बार समझने की कोशिश कर लो। मान लो <clears throat> एक ट्रायंगल मैंने ये बना दिया, एक सॉरी एक सर्कल मैंने ये बना दिया, एक सर्कल हमने ये बना दिया, ठीक है। टीसीटी क्या होती है? ये वाली, ये वाली होती है, ये ऐसे जाएगी जो, ठीक है। इसको बोलते हैं ट्रांसवर्स कॉमन टेंजेंट, तिरछी वाली जो होती है, ठीक है। ये सेंटर मान लिया मैंने दोनों, इसको सी वन नाम दे दिया, इसको सी टू नाम दे देते हैं भाई, ठीक है। ये जो रेडियस है इसको हमने आर वन नाम दे दिया, इसको हमने are to नाम दे दिया। दोनों 90 डिग्री बना रही हैं, यहाँ पे भी ये भी 90 डिग्री बना रही है। यहाँ करना क्या है कि तुम्हें ये सेंटर के बीच की दूरी डी है, इसको मैंने आगे खींच दिया are to के बराबर, और फिर are to को यहाँ पे मिला दो, ये डी के बराबर हो जाएगी। तो ये जो लेंथ जैसे पी क्यू है, ये मान लो है ना, पी क्यू है, और ये आर तक बढ़ा दिया मैंने इसको, तो ये जो लेंथ आएगी ना पूरी की पूरी, ये R one plus R two आ जाएगी। अब ये पूरी की पूरी लेंथ कितनी आ जाएगी, R one plus R two आ जाएगी। अब अब तुम्हें पी क्यू और आर ये वाला ट्रायंगल देखना है तुम्हें, ठीक है। पी क्यू आर, मैं दूसरे कलर से कर देता हूं इसको, तो मैं किसकी बात कर रहा हूं, इसकी, ठीक है। ये 90 डिग्री बनना है, पी क्यू आर की बात मैं कर रहा हूं, ठीक है। तो पी क्यू आर देख लेते हैं अगेन, ठीक है। पी क्यू और आर, मुझे पी क्यू निकालना है, ठीक है। और देखो आर क्यू के बीच की जो लेंथ है वो डी है अगेन, और ये जो लेंथ बनेगी ना पी और आर के बीच की बनेगी R one plus R two. ये चीज समझने वाली है बस इसमें। ये क्या बन जाएगी, R one plus R two, यानी कि अब जो है पी क्यू स्क्वायर जो बनेगा हमारा, that is equal to D square minus R one plus R two का होल स्क्वायर। यानी कि अगर फर्दर सॉल्व करोगे तो पी क्यू इस केस में कितना आ जाएगा, under root of D square minus R one plus R two का होल स्क्वायर। ये ध्यान रखना है आप सभी लोगों को, ठीक है। पी क्यू क्या आ जाएगा, under root D square minus R one plus R two का होल स्क्वायर। अगर ट्रांसवर्स कॉमन टेंजेंट की बात आ जाए, टीसीटी अगर निकालनी हो तो आप इस तरीके से आप इसको निकाल सकते हो, टीसीटी ट्रांसवर्स कॉमन टेंजेंट। देखो टेंजेंट की प्रॉपर्टी थोड़ी ज्यादा तो है, लेकिन हमको करनी है। एक पॉइंट और समझ लेते हैं यहाँ पे, क्योंकि मैंने ये प्रूफ बता दिया तुम लोगों को। एक कॉमन एक पॉइंट और देख लो यहाँ पे, अगर इस तरीके से बने हुए हैं और एक ये है, ठीक है। अगर यहाँ टच कर रही है ये पी क्यू, ठीक है, और ये हमारा क्या है आर वन, और ये हमारा क्या है are to, ये सेंटर है अपना सी वन सी टू। इस केस में पी क्यू की लेंथ कितनी होती है, Two root R one R two हो जाती है। इस केस में पी क्यू की लेंथ कितनी हो जाती है, two root R one R two हो जाती है। और तुम अब समझदार हो क्यों हो जाती है, मैं इसका रीजन समझा देता हूँ। ये आर वन है और ये आर टू है, ठीक है। तो इसकी लेंथ भाई बेसिकली होता क्या है कि <clears throat> डी, डी जो है ना इस केस में, डी हमारा कितना बन गया इस केस में, R one plus R two बन गया ना भाई। ये क्या बनेगा, under root of D square minus R one minus R two बनेगा, यही तो बनता है। तो डी अंडर रूट में डी स्क्वायर कितना बन गया, R one plus R two का होल स्क्वायर और minus R one plus R two हो जाएगा। ये, ये इस तरीके से बनना होगा ना, कुछ इस तरीके से R one plus R two का whole square minus R one R two, इस तरीके से तो बनेगा ना भाई। ये जो लेंथ बनेगी तुम्हारी, खुद सोच के देखो, ये जो डिस्टेंस बनेगी, जो डी जो बन रही है तुम्हारी, ये डी जो बन रही है तुम्हारी, ये डी तो बन रही है तुम्हारी, और ये डी तुम्हारी कितनी बन रही है, R one plus R two बन रही है। डी हमारी कितनी बन रही है, इन दोनों के बीच की डिस्टेंस है ये R one plus R two. तो बेहतर विकल्प ये है कि आप इसको ध्यान में रख लोगे तो ज्यादा, R one minus R two का होल स्क्वायर, सॉरी क्या लिख दिया मैंने यहाँ पे, R one minus R two का क्या हो जाएगा, ये होल स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है, यही तो बनता है। अब आप खुद समझदार हो, इसको जब आप सॉल्व करोगे R one minus R two का होल स्क्वायर, ठीक है, तो आप सभी लोगों को एक यहाँ पे लिख लो पॉइंट, ए प्लस बी का जो होल स्क्वायर होता है उसमें से अगर मैं ए माइनस बी का होल स्क्वायर माइनस करता हूँ तो मुझे फोर ए बी मिलता है, फोर ए बी मिलता है, यानी कि अंडर रूट में क्या मिल जाएगा, four R one into R two, यानी कि मैं क्या लिख पाऊंगा इसको, two root R one into R two. यही लेंथ होती है इसकी, यही लेंथ बन के आ जाएगी इसकी। लेकिन याद रखना, मैंने इस पर बहुत सारे क्वेश्चंस भी करवा दिए हैं, याद रखना है, मैंने इस पर बहुत सारे क्वेश्चंस भी करवा दिए हैं, ठीक है। चलो एक पॉइंट और समझ लेते हैं यहीं पे, एक पॉइंट और समझ लो भाई, सारे के सारी चीजें नोट कर लेना। एक, एक ये बन रहा है इस तरीके से, एक बन रहा है हमारा इस तरीके से, ठीक है। और मैंने यहाँ पे ये जोड़ दी और बीच में एक मैंने सर्कल बना दिया इस तरीके से, ठीक है। ये हमारा आर वन है, ये हमारा आर टू है, ये हमारी आर थ्री है। तो ऐसी कंडीशन जब भी तुम लोगों को दिख जाए, one upon root R three जो होता है that is equal to one upon root R one plus one upon root R two होता है दोस्तों। ध्यान रखना है ये पॉइंट भी, ये पॉइंट भी क्या रखोगे, ध्यान में रखोगे। One upon root, one upon root R three क्या हो जाएगा, one upon root R one plus one upon root R two हो जाएगा, ठीक है। आ, इस तरह का अगर फॉर्मेट दिखाई दे, इस तरह से मिल रही है और ये लाइन यहाँ मिल रही है, ये लाइन यहाँ मिल रही है, ये इसके बराबर आ जाए, ये तो ध्यान भी रखने वाली बात है, हमेशा याद रखना। कोई भी ट्रायंगल अगर हमारे पास है, कोई भी ट्रायंगल हमारे पास है, यहाँ से मैंने एक लाइन खींची, ये लाइन, ये लाइन और ये लाइन अगर बराबर है, तीनों लाइन अगर हमारे पास बराबर है तो ये हमारा 90 डिग्री आ जाएगा। ये हमारा कितना आ जाएगा, 90 डिग्री, ये हमारा 90 डिग्री हो जाएगा। तो एक प्रॉपर्टी ये हो गई हमारी, ठीक है, 90 डिग्री बन गया यहाँ पे।
आगे देखो, देखो इसको भी ध्यान रखना चाहो तो रख लो, अदरवाइज ऐसी कोई बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी नहीं है ये, बहुत रेयर केस में, और तो तुम बना पाओगे एग्जाम में, है ना। ये पी क्यू हमने ये पूरा हमारा ए बी हमने मान लिया, ठीक है, और ये ओ से सी खींचा, ये रेडियस है अपनी, ठीक है। अब रेडियस अगर ये अपनी है तो अगर मैंने इसका इस एंगल का एंगल बाइसेक्टर खींचा और इस, इस एंगल का एंगल बाइसेक्टर खींचा तो ये ऐसे करके मिल रहे हैं, ठीक है। तो ये जो एंगल बनेगा ना अपना, ये 90 डिग्री बना देगा। आप समझ भी गए होंगे क्यों बन रहा है 90 डिग्री, क्योंकि पूरा 180 डिग्री बनेगा ये, ठीक है। इन दोनों को बराबर बांटा, इन दोनों को बराबर बांट दिया, तो ये 90 डिग्री बन जाएगा। बस इसमें एक पॉइंट ध्यान रख लो, आर स्क्वायर क्या हो जाएगा, कौन से बन रहा है यहाँ पे मामला, अगर तुम देख रहे हो तो क्या बन रहा है यहाँ पे, आर स्क्वायर पे क्या बन जाएगा, P C into C Q. कौन सी प्रॉपर्टी अगर नहीं पता तो मैंने राइट एंगल ट्रायंगल की प्रॉपर्टी पढ़ाई थी, उसके अंदर मैंने पढ़ाया हुआ है ऑलरेडी। अगर आप लोगों को नहीं याद तो मैं दोबारा याद दिलवा देता हूँ। अगर ये यहाँ पे मैंने परपेंडिकुलर डाल दिया, ठीक है, ये लेंथ अगर आर है और ये अगर पी है, ये सी है, ये क्यू है, तो ये आर स्क्वायर बराबर P C into C Q हो जाएगा। ये मैं प्रूफ भी करके दिखा चुका हूँ बच्चों, देख लेना वहां पे सर्च करके, राइट एंगल ट्रायंगल की पूरी प्रॉपर्टी मैंने सॉल्व करवाई हुई है, ठीक है। अब देखो इस पर बेस्ड मैं लास्ट में क्वेश्चन करवाई चुका हूं तुम लोगों को, इस पर बेस्ड मैंने क्वेश्चन करवाई दिया तुम लोगों को, ठीक है। आर बस यहाँ पे एक ध्यान रख लेना, आर टू जो ये ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन होता है, जीपी, जीपी को फॉलो करती हुई जा रही है, ये ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन को फॉलो कर रही है, तो ये आर टू होता है root R one R two, geometric mean. और इनकी लेंथ मैं ऑलरेडी वहां पर ही बता चुका हूं, two root R one R two हो जाएगी, इसकी लेंथ हो जाएगी two root R two R three. R two याद रखो यहाँ पे आर वन और इंटू आर थ्री, और इसका रूट ले लेना है आप लोगों को, R two one into R three, ठीक है, R one into R three कर लेना। मैं दोबारा लिख देता हूँ, आर टू की लेंथ जो आ जाएगी under root R one into R three, ठीक है। एक बार रिवीजन ठोक दो बेटा इसका, ठीक है, रिवीजन कर लिया तुमने अगर इसका तो each and everything is covered, इससे बाहर कुछ भी नहीं है, बस इसके बाहर फिर क्वेश्चन आंसर है जो आपको करने आने चाहिए, ठीक है। I hope each and everything is clear to you guys, and from your side I want just appreciation that that uh, जो मैं कर रहा हूं उसका जस्ट हार्ड वर्क का जस्ट अप्रिसिएशन चाहता हूं आप लोगों से। कमेंट कर दिया करो, शेयर सब्सक्राइब कर दिया करो, बस। Thank you.